बिग बॉस सीजन तेरह की कंटेस्टेंट रही टीवी एक्ट्रेस Aarti singh इन दिनों अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर काफी सुर्खियों में हैं। दरअसल उनतालीस साल की उम्र में Aarti singh को उनका हमसफर मिल गया है, जिसके साथ वो 25 अप्रैल को शादी के बंधन में बंधने वाली हैं। वहीं आरती की शादी की रस्में भी शुरू हो चुकी हैं। बीते दिन आरती की हल्दी सेरेमनी थी, जिसकी तस्वीरें और वीडियोस भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं, जिसमें आरती के साथ उनके को स्टार्स और बाकी टीवी सेलेब्स भी नजर आ रहे हैं। वहीं आरती के भाई कृष्णा और उनकी पत्नी कश्मीरा शाह भी इस फंक्शन में खूब धमाल मचाते हुए नजर आए। हालांकि इस दौरान आरती के मामा गोविंदा नजर नहीं आए, ना ही गोविंदा आरती के ब्राइडल शावर में दिखे। आपको बता दें कि आरती और दीपक अरेंज मैरिज कर रहे हैं, इसकी जानकारी खुद एक्ट्रेस ने दी थी। वहीं शादी की तारीख से तीन दिन पहले यानी कि 22 अप्रैल को कपल की हल्दी सेरेमनी रखी गई। हालांकि फंक्शन में Aarti singh अपने परिवार के साथ खूब एंजॉय करती हुई नजर आई। तस्वीरों में शादी के लिए उनकी एक्साइटमेंट तो साफ झलक रही है। आपको बता दें कि आरती ने अपनी हल्दी सेरेमनी में रंगीन गुलाबी रंग की ब्रालेट चोली के साथ मल्टी कलर का लहंगा कैरी किया था। वहीं आरती ने लंबे फूलों वाले कलीरे भी पहने थे। इसके साथ ही वो ग्लोइंग मेकअप और हाफ टाई हेयर में काफी खूबसूरत लग रही थी। वहीं एक वीडियो में आरती अपने भाई कृष्णा के साथ जमकर डांस करती हुई नजर आ रही हैं। Aarti singh की हल्दी सेरेमनी में krushna abhishek ने अपने अंदाज में खूब रंग जमाया। वहीं आरती की भाभी कश्मीरा शाह भी ननंद की हल्दी में खूब झूमती हुई नजर आई। इसके अलावा आरती की हल्दी का एक और वीडियो भी सामने आया है, जिसमें आरती के होने वाले पति शाहरुख खान के गाने मेहंदी लगा के रखना पर अपनी होने वाली दुल्हनिया को गोद में उठाकर डांस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं एक वीडियो में आरती को ढोल की थाप पर जमकर थिरकते हुए देखा जा सकता है। आपको बता दें कि Aarti singh जल्द ही 25 अप्रैल 2024 को मुंबई के बिजनेसमैन दीपक चौहान से शादी करने जा रही हैं, जिसकी तैयारियां जोरों पर चल रही हैं। वहीं खबर ये भी है कि शादी के बाद कपल एक ग्रैंड रिसेप्शन दे सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक कपल ने शादी को बहुत ही सिंपल रखने का फैसला किया है। कपल की शादी में कई टीवी सेलेब्स को इनवाइट किया गया है। इस शादी में गोविंदा के शामिल होने की भी उम्मीद है। हालांकि ऐसा माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव में गोविंदा उम्मीदवार हैं, तो वो शायद शादी में शामिल ना हो पाएं। अब तो ये देखने वाली ही बात होगी कि अपनी भांजी की शादी में गोविंदा शरीक होते हैं या फिर वो चुनाव में ही मशरूफ रहते हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।